नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं चांद कुमार। दोस्तों, आज के अपने इस सेशन में हम अपनी एथिक्स की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए नॉर्मेटिव एथिक्स का एक बहुत ही important school that is consequentialism या जिसे हम Teleological Ethics के नाम से जानते हैं, आज ये टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाली वीडियोस में मैंने आपसे जिक्र किया था कि नॉर्मेटिव एथिक्स की तीन ब्रांचेस होती हैं, जिसमें consequentialism, deontology and virtue ethics है। उन्हीं में से एक कॉन्सिक्वेंशियलिज्म को आज हम देखेंगे, इसका मतलब जानेंगे, इसके कितने सब स्कूल्स हैं वो जानेंगे और उनके क्या क्रिटिसिज्म्स हैं वो भी जानेंगे एंड साथ ही में जानेंगे कि इनकी रियल लाइफ एप्लीकेशन कहाँ देखने को मिलती है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने इस सेशन से। दोस्तों, इस सेशन में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप मेरे इन दो चैनल्स को ज्वाइन कर सकते हैं, एक Instagram की ये आईडी और एक टेलीग्राम का ये चैनल, जहां पे यूपीएससी रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट, यूजफुल कंटेंट आपको डेली बेसिस पे देखने को मिलता है। चलिए अब बात करते हैं कॉन्सिक्वेंशियलिज्म। देखिए, कॉन्सिक्वेंशियलिज्म की अगर हम बात करें तो इसका जो रूट वर्ड है that is consequence, यानी कि नतीजा क्या है। अब ये थ्योरी कहती है कि आपका एक्शन मॉरल है या इमोरल है, ये इस बात पे निर्भर करेगा कि उस एक्शन का एंड रिजल्ट क्या है। अगर एंड रिजल्ट सही है तो आपका एक्शन मॉरल माना जाएगा, अगर एंड रिजल्ट सही नहीं है तो आपका एक्शन इमोरल माना जाएगा। अगर आप इसे कॉन्ट्रास्ट करें, इसे कंपेयर करें डिओंटोलॉजी से, तो आपको याद होगा कि हमने जो लास्ट वीडियो डिओंटोलॉजी की की थी उसमें हमने कहा था कि आपका एक्शन मॉरल या इमोरल इस बात पे नहीं माना जाएगा कि आपके एक्शन का एंड रिजल्ट क्या है। आपके एक्शंस इनहेरेंटली मॉरल या इमोरल होते हैं। अगर आप रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, अपनी ड्यूटीज को फॉलो कर रहे हैं तो आपके एक्शन मॉरल हैं, अगर नहीं फॉलो कर रहे हैं तो आपके एक्शन इमोरल हैं। एंड रिजल्ट क्या है डज नॉट मैटर, वो डिओंटोलॉजी था, कॉन्सिक्वेंशियलिज्म उसका अपोजिट है। अब फॉर एग्जाम्पल यहां पर कॉन्सिक्वेंशियलिज्म की अगर हम बात करें, झूठ बोलना जो कि डिओंटोलॉजी के हिसाब से गलत है, कॉन्सिक्वेंशियलिज्म के हिसाब से सही हो जाएगा अगर इसका एंड रिजल्ट सही है, गलत हो जाएगा अगर एंड रिजल्ट गलत है। अगर आप झूठ बोल रहे हैं दूसरों को धोखा देने के लिए और अपना सेल्फ इंटरेस्ट हासिल करने के लिए, तो यहाँ पर गलत हो जाएगा। लेकिन अगर आपके झूठ बोलने से किसी की जान बच रही है या किसी का फायदा हो रहा है तो वो सही हो जाएगा कॉन्सिक्वेंशियलिज्म के हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए आप एक डॉक्टर हैं, आपके हॉस्पिटल में एक पेशेंट है जो कि बहुत बुजुर्ग हैं, उन्हें एडमिट कराया गया है, उन्हें किडनी की प्रॉब्लम है, साथ ही में हार्ट की प्रॉब्लम है। उनका बेटा, उस पेशेंट का बेटा हॉस्पिटल के बाहर दवाई लेने के लिए गया था, लेकिन बाहर जब वो गया तो उसकी एक्सीडेंट में मौत हो जाती है। ऐसे में पेशेंट आपसे पूछता है कि मेरा बेटा कहाँ है। आपको पता है कि अगर मैंने इस पेशेंट को सच बता दिया कि आपके बेटे की डेथ हो गई है, तो क्योंकि ये हार्ट का मरीज है, इनकी भी डेथ हो सकती है, इसलिए आप उनको झूठ बोल देते हो। ऐसे में कॉन्सिक्वेंशियलिज्म के हिसाब से या कॉन्सिक्वेंशियलिज्म के पैमाने के हिसाब से आपके द्वारा बोला गया ये झूठ एकदम एथिकल है, मॉरल है।
वही बात यहाँ पर हमने लिखी भी। नाउ अगर हम कॉन्सिक्वेंशियलिज्म की बात करें तो इसमें हमें बेसिकली थ्री स्कूल्स देखने को मिलते हैं, Utilitarianism, Hedonism एंड Egoism. आगे बात करते हैं कॉन्सिक्वेंशियलिज्म से जुड़े हुए कुछ क्रिटिसिज्म्स की। तो देखिए, सबसे पहला तो ये आ जाता है कि consequentialism, it, it, it is written here also that it is criticised because it is difficult और even impossible to know what the result of an action will be in ahead of time. So basically आप सिर्फ एज्यूम कर रहे होते हैं कि मेरे इस एक्शन का ये सही रिजल्ट आएगा या ये गलत रिजल्ट आएगा, क्योंकि रिजल्ट फ्यूचर में आना होता है। So it is just based on the assumptions. For example, हमने ये हॉस्पिटल वाला ही एग्जाम्पल लिया, डॉक्टर वाला ही एग्जाम्पल लिया, हमने ये एज्यूम कर लिया कि अगर हमने पेशेंट को सच बता दिया कि आपके बेटे की डेथ हो गई है तो पेशेंट की भी डेथ हो सकती है, लेकिन this is just an assumption, हो सकता है कि ऐसा ना होता। So again this is one of the criticisms, right? So no one can know the future, right? वही मैंने यहाँ पर लिखा। साथ ही में यहाँ पर मैंने ये भी लिखा that no one can know the future and in certain situations consequential lead to the decisions that are objectionable and even though consequences are arguably good, objectionable भी हो सकते हैं कुछ एंड रिजल्ट्स। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए एक इकोनॉमिस्ट हैं, उन्होंने ये सजेस्ट किया और ये प्रूव कर दिया कि अगर हम वर्ल्ड की 2% पॉपुलेशन को एनस्लेव कर लें, यानी कि उन्हें स्लेव बना लें, तो बाकी 98% ऑफ द पॉपुलेशन की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा रफ्तार से की जा सकती है। अब कॉन्सिक्वेंशियलिज्म के हिसाब से अगर हम चलें तो यहाँ पर कॉन्सिक्वेंशियलिज्म हमें इस डायरेक्शन में जाने के लिए पुश करेगा कि 2% लोगों को स्लेव बनाने की बात है, 98% का भला हो रहा है, सो यहाँ पर हमें एंड रिजल्ट अच्छा मिल रहा है, इसलिए ये एक्शन ले लेना चाहिए। लेकिन अगर आप इसे ह्यूमैनिटेरियन पर्सपेक्टिव से बात करें, लीगल पर्सपेक्टिव से बात करेंगे, तो एंड रिजल्ट जो है वो ऑब्जेक्शनेबल होगा, क्योंकि 2% क्या एक व्यक्ति को भी आप स्लेव नहीं बना सकते हैं, because this is against the human dignity. So ये भी एक क्रिटिसिज्म हमें देखने को मिलता है कॉन्सिक्वेंशियलिज्म का। अब कॉन्सिक्वेंशियलिज्म के जो हमने स्कूल्स की बात की, उसमें से सबसे जो पहला स्कूल है दैट इज Utilitarianism. Utilitarianism का जो प्रिंसिपल है that is utility based principle, क्या कहता है दैट वो एक्शन को सही माना जाएगा या मॉरल माना जाएगा which produces the greatest good for the greatest number of society. So basically utilitarianism कहता है कि वो एक्शन जो कि मेजोरिटी का भला करे, माइनॉरिटी को ये अवॉइड करता है, मेजोरिटी का जो भला करे, maximum benefit to the majority of the people, वो एक्शन एथिकल होगा। अगर कोई एक्शन ऐसा नहीं करता है तो वो अनएथिकल होगा। ये यूटिलिटेरियनिज्म का कहना है। अब यूटिलिटेरियनिज्म में भी आगे हमें फिलोसफर्स की बात करें तो दो इंपॉर्टेंट फिलोसफर्स का जिक्र देखने को मिलता है। पहला है जेरेमी बेंथम एंड दूसरा है जे एस मिल। इंग्लिश फिलोसफर्स रहे हैं जिन्होंने यूटिलिटेरियनिज्म की फिलोसफी को एलेबोरेट किया है।
नाउ सेम यहाँ पर भी क्रिटिसिज्म आ जाता है, क्योंकि हम रिजल्ट्स को प्रिडिक्ट नहीं कर पाते हैं या रिजल्ट को प्रिडिक्ट कर पाना इतना ज़्यादा आसान नहीं है। So it is difficult to know with the certainty कि आप जो एक्शन ले रहे हो उसका एंड रिजल्ट क्या होगा, सही होगा या गलत। This is one of the criticisms of this school. साथ में यहाँ पर यह भी दिक्कत आ जाती है कि यूटिलिटेरियनिज्म जो है वो माइनॉरिटी को इग्नोर करता है। साथ ही में माइनॉरिटी को इग्नोर करना एक चीज है, दूसरा ये कि जस्टिस एंड इंडिविजुअल राइट्स को भी यहाँ पर हनन करता है यूटिलिटेरियनिज्म इन सम सिचुएशंस। एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए एक हॉस्पिटल है, उस हॉस्पिटल में चार मरीज हैं। ये चारों पेशेंट्स को, एक को यहाँ पर हार्ट की जरूरत है, दूसरे को किडनी की जरूरत है, तीसरे को लंग्स ट्रांसप्लांट कराने की जरूरत है और चौथे को लीवर ट्रांसप्लांट कराने की जरूरत है। ऐसे में मान लीजिए कि एक सही हेल्दी पर्सन हॉस्पिटल में घुस जाता है, गलती से आ गया। यूटिलिटेरियनिज्म यहाँ पर इस चीज को जस्टिफाई करेगा कि उस हेल्दी पर्सन को मारकर उसके जितने भी हेल्दी ऑर्गन्स हैं वो चार लोगों को दे दिए जाएं, क्योंकि maximum good for the maximum number of people, चार लोगों का भला हो रहा है, उनकी जिंदगी बच रही है, एक को अगर मारना पड़ रहा है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये यूटिलिटेरियनिज्म की थ्योरी यहाँ पर इसको प्रोपागेट कर सकती है। अब ऐसे में आप इसको जज करें on the, on the basis of justice and individual rights, तो आप देखेंगे कि इंडिविजुअल राइट्स तो यहाँ पे रह ही नहीं गया। यहाँ पर आपने एक व्यक्ति की जान ले ली चार लोगों को बचाने के चक्कर में, उस एक व्यक्ति के साथ इनजस्टिस हुआ, उस एक व्यक्ति के इंडिविजुअल राइट्स खत्म हो गए। सिमिलरली जो हमने लास्ट एग्जांपल भी कहा था, जहां पर हमने कहा कि इकोनॉमिस्ट अगर दो परसेंट लोगों को स्लेव बनाकर अट्ठानवे परसेंट लोगों को भला करने की बात करें तो उन दो परसेंट लोगों के, अ, जस्टिस की बात यहाँ पर खत्म हो जाती है, उनके जो इंडिविजुअल राइट्स हैं वो खत्म हो गए। ये यूटिलिटेरियनिज्म का एक, अ, डार्क साइड हमें देखने को मिलता है। साथ ही में ये भी एक क्रिटिसिज्म है यूटिलिटेरियनिज्म का कि it is impossible to quantify और मेजर कि यूटिलिटी कितनी गेन हो रही है। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे कहा कि झूठ बोलने से हम किसी की जान बचा सकते हैं, यहाँ पर क्वांटिफाई कर पाना या सर्टेन हो पाना वो मुश्किल हो जाता है, राइट। तो वो यूटिलिटेरियनिज्म। अब यूटिलिटेरियनिज्म में भी दो तीन चीजें हमें और समझनी चाहिए। There are further sub, uh, you know topics of utilitarianism. One is act utilitarianism and one is rule utilitarianism. Act utilitarianism क्या होता है उसे थोड़ा सा समझते हैं। So basically act utilitarianism focuses on the consequences of individual action. अब ये, ये वर्ड इंपॉर्टेंट हो जाता है कि एक इंडिविजुअल एक्शन को जज किया जाता है एक्ट यूटिलिटेरियनिज्म के हिसाब से, यानी कि एक इंडिविजुअल एक्शन से एंड रिजल्ट क्या आ रहा है, क्या एक इंडिविजुअल एक्शन से maximum good of the maximum number of people हो रहा है? अगर ऐसा हो रहा है तो वो एक्शन सही हो जाएगा, अदरवाइज वो गलत हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मॉब लिंचिंग, मान लीजिए कोई एक ऐसा व्यक्ति है जिसे, अ, कोई किसी गुनाह के चक्कर में पकड़ा गया, मान लो चोरी करता हुआ पकड़ा गया, अब मॉब लिंचिंग उस व्यक्ति की हो गई, उस व्यक्ति को मार दिया गया। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल को यह लगा कि ये एक हैबिचुअल ऑफेंडर है, बार-बार हमारे घरों में जो चोरियाँ हो रही हैं वो यही व्यक्ति कर रहा है। सो यहाँ पर एक्ट यूटिलिटेरियनिज्म इस पर्टिकुलर इंसिडेंस को जज करेगा और यहाँ पर देखा कि मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल का भला हुआ इसलिए उसको मारना सही ठहरा देगा। वही चीज यहाँ पे एक्ट यूटिलिटेरियनिज्म में आ जाती है। It evaluates actions separately considering each one in terms of effects और on happiness. So act utilitarianism के हिसाब से आप मॉब लिंचिंग को जस्टिफाई कर सकते हैं। अगर हम वहीं पे बात करें रूल यूटिलिटेरियनिज्म की, it considers larger set of actions rather than just individual acts. So basically rule utilitarianism is a wider school जो कि कुछ रूल्स को यहाँ पर जस्टिफाई करता है या कुछ रूल्स को यहाँ पे सही ठहराता है जिनको फॉलो करके मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल का फायदा हो रादर देन एक एक्शन को। मान लीजिए हमने यहाँ पे मॉब लिंचिंग को सही ठहराया या हमने कहा जी झूठ बोलना सही है अगर उसका एंड रिजल्ट सही है। यहाँ पर एक वाक्य में या एक इंस्टेंस में हमने झूठ बोलने को सही ठहराया, लेकिन इमेजिन क्या हम हमेशा झूठ बोलने को सही ठहरा सकते हैं? आप कहेंगे बिल्कुल नहीं, हमेशा हम झूठ बोलने को सही नहीं ठहरा सकते। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें कुछ रूल्स को एस्टेब्लिश करना होगा और उन रूल्स को यहाँ पर सही ठहराना होगा। यानी कि ये कहना होगा कि कुछ रूल्स को आइडेंटिफाई करो, उन रूल्स को आइडेंटिफाई करने के बाद यहाँ पर हमें उनको एथिकल या अनएथिकल करार करना होगा और उसमें हमें यहाँ पर रूल यूटिलिटेरियनिज्म का रोल देखने को मिलता है। कहीं ना कहीं आप जा-, जानेंगे या देखेंगे कि ये डिओंटोलॉजी की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देता है। So rule utilitarian considers larger set of actions rather than just one individual act. It looks at how certain rules or norms can maximize utility for society when followed by everyone. For example, हम यहाँ पर ये रूल बना सकते हैं कि हमेशा सच बोलना चाहिए, प्रोवाइडेड अगर सच बोलने से किसी की जान बचती हो, वहाँ पर हमेशा झूठ बोलना चाहिए। ये रूल नहीं होना चाहिए कि, अ, सच बोलने से अगर, अम, आई मीन झूठ बोलने से मान लीजिए किसी को दस रुपए का फायदा होता है तो वहाँ पर भी झूठ बोलना चाहिए, ये रूल नहीं बन सकता। लेकिन हाँ, ये रूल बनाया जा सकता है कि हमेशा सच बोलो विद एक्सेप्शन कि जहाँ पर किसी की जान बचती हो वहाँ पर हमें झूठ बोलना। So we can set some rules कि भाई आप झूठ भी बोल रहे हो तो कहाँ बोल सकते हो, आप किसी को वैसे मार नहीं सकते, लेकिन अगर आप किसी को मार भी रहे हो तो कहाँ मार रहे हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम अपने पुराने आईपीसी की बात करें तो वहाँ पर सेल्फ डिफेंस की हमने बात की हुई है कि भाई सेल्फ डिफेंस में हम सामने वाले को मार तक सकते हैं, राइट। अदरवाइज अगर हम डिओंटोलॉजी के हिसाब से चलेंगे तो डिओंटोलॉजी क्या कहता है कि किसी को भी किसी हालत में भी मारना गलत है, लेकिन रूल Utilitarianism यहाँ पे ये रूल बना देता है कि भाई अगर सामने वाला आपके ऊपर किसी बंदूक से या फिर इस तरह से हमला कर रहा है कि आपको ये आशंका है कि आपकी जान चली जाएगी, तो ये रूल बनाया जा सकता है कि आप in proportion to that force used by the other party, you can also use the force and even to the extent of killing that person. So यहाँ पर ये रूल Utilitarianism आ गया, जहाँ पर आप कुछ रूल्स बना सकते हो जहाँ पर आपके एक्शन डिसाइड करेंगे कि क्या बेनिफिट हो रहा है या वो एक्शन सही है या I mean या गलत है, राइट। सो रूल Utilitarianism. सेकंड जो स्कूल आ जाता है that is Hedonism. अब ये Hedonism आपने सुना होगा अगर आर्ट एंड कल्चर आपने पढ़ लिया है तो इंडियन स्कूल हमने जो फिलोसफी का पढ़ा है चारावाक का, उससे मिलता जुलता वही है Hedonism. Hedonism जो बात करता है वो प्लेजर प्रिंसिपल की बात करता है। Hedonism की अगर हम बात करें तो Hedonism का एक लौता जो रूल है वो यही है that pleasure is the only truth and pleasure should be the people's primary motivation. कोई एक्शन जिससे हम प्लेजर हासिल कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं पेन को, वो एक्शन एथिकल है। वो एक्शन जिससे हम प्लेजर को हासिल नहीं कर रहे हैं और पेन को हासिल कर रहे हैं, वो एक्शन अनएथिकल है। सो, ये जो स्कूल है ये बेसिकली टेम्परेरी प्लेजर की बात करता है, इमीडिएट प्लेजर की बात करता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर किसी को ड्रग्स में प्लेजर मिल सकता है, किसी को सेक्स में प्लेजर मिल सकता है, किसी को अच्छी बुक पढ़कर प्लेजर मिल सकता है। The only consideration here is कि वो एक्शन सही है जिससे हमें तुरंत प्लेजर मिले, वो एक्शन गलत है जिससे हमें प्लेजर ना मिले। सो, ये है जी Hedonism एंड यही है, सिर्फ इसमें और ज्यादा कुछ है नहीं। बस इसकी जो दो तीन जो चीजें हमें पत-, पता होनी चाहिए वो ये that it ignores all other values such as justice, fairness and even evaluating right और रॉन्ग। सो बेसिकली और कुछ नहीं है, जस्टिस वगैरह की कोई वैल्यू इसमें कंसिडरेशन नहीं है। एक इंडिविजुअल बेस्ड एथिक्स है कि भाई आपका पर्सनल प्लेजर बढ़ रहा है, बस वही आपका मापदंड है, वो है Hedonism. फिर आता है Egoism. Now Egoism is a broader school, but then again like, uh, uh, Hedonism it is also focused on an individual. फर्क क्या आ जाता है, Egoism कहता है कि भाई वो एक्शन सही है जिससे आपका सेल्फ इंटरेस्ट बढ़ रहा हो। अब प्लेजर बढ़ने में और सेल्फ इंटरेस्ट बढ़ने में गल-, एक डिफरेंस है। मान लीजिए सुबह उठना बहुत से लोगों को पसंद नहीं है, सर्दियों के दिन नहीं पसंद है। Hedonism यहाँ पे क्या कहेगा कि सुबह नहीं उठो क्योंकि उससे आपको पेन मिलती है। अगर आपको सुबह लेट उठने में प्लेजर मिलता है तो वो एक्शन सही है, ये Hedonism कहेगा। लेकिन Egoism जो स्कूल है कॉन्सिक्वेंशियलिज्म का, वो ये कहेगा कि सुबह उठने से अगर आप अपनी क्लास अटेंड कर पा रहे हो, सुबह उठने से अगर आप अपने जॉब पे जा पा रहे हो जिससे आपका लॉन्ग टर्म सेल्फ इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, तो आपको सुबह जल्दी उठने में कोई हिचक नहीं दिखानी चाहिए। सो आपको अपने सेल्फ इंटरेस्ट को पहचानना होगा रादर देन अपने प्लेजर को। सो सेल्फ इंटरेस्ट किससे आपका फुलफिल होता है? क्लास लगाने से फुलफिल होता है, जॉब पे जाने से फुलफिल होता है, डिसिप्लिन में रहने से फुलफिल होता है।
अगर आप मॉडलिंग में जाना चाहते हो तो आपको let's say slim and trim रहना होगा, उसके लिए खाना छोड़ने से आपका सेल्फ इंटरेस्ट फुलफिल होता है, तो वो एक्शन सही है। जिससे आपका सेल्फ इंटरेस्ट फुलफिल नहीं होता है वो एक्शन गलत है। So basically there is a there is a kind of conflict also. Sometimes we can find that there is a conflict in the choices which we made under hedonism and egoism. So ये दोनों में ये डिफरेंस आ जाता है। ये है जी egoism. So यहाँ पे मैंने लिखा भी, it is human nature to avoid pain and it is irrational for a man to ignore his self interest. So you have to wake up early. अगर आप हेडोनिज्म से फॉलो करते हैं तो वो कहेगा जी आराम से उठो, कुछ नहीं पड़ा लाइफ में, अपना वही एक्शन एथिकल है जिसके हिसाब से आपको प्लेजर मिल रहा है। आपका इगोइज्म क्या कहेगा, भाई जल्दी उठो, क्लास लगानी है या फिर स्कूल में जाना है या ऑफिस जाना, whatever, so that you can fulfil your long term interest. So this is the only difference between egoism and hedonism. अगर हम बात करें यूपीएससी की या अगर हम बात करें एज एन एडमिनिस्ट्रेटर या हमारी रियल लाइफ की या डेली बेस्ड लाइफ की, तो हम इन दोनों प्रिंसिपल्स में से अगर किसी एक को चूज करना हो या इन तीनों में से किसी एक को चूज करना हो तो दैट इज डेफिनेटली, uh, हम यूटिलिटेरियनिज्म के साथ जाते हैं, जहां पर we are not self focused, we are focused with the society, which is of course maximum good for the maximum number of people. But यहाँ पर मैं ये भी चीज को क्लैरिफाई करना चाहूंगा that we can't have, you know, we can't stick always to just one principle. हमें कभी भी देखना पड़ता है कि या तो हमें यूटिलिटेरियनिज्म या फिर लेट्स से डिओंटोलॉजी या फिर virtue ethics, depending on the situation हमें इन तीनों में से चूज करना पड़ता है, right. So that is all about it. आज का ये सेशन हमारा utilitarianism and egoism and hedonism को कवर करता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। सेशन पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेंगा। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.